दोस्तों, मैंने आपको पिछली दो वीडियो में बताया है कि किस प्रकार से आप जो हर्ब्स हैं उन्हें अपने प्रीमिक्स के अंदर डाल के एक अच्छी जो अगरबत्ती है मच्छर वाली या फिर dhoopbatti है उसे आप तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो फाइनल वीडियो है इसमें मैं आपको बताने बाकी जो बची और हर्ब्स हैं कि जो इसके अलावा यानी जो टोटल मैंने आपको बताई थी बीस से लेके जो इक्कीस हर्ब्स होती हैं। तो दोस्तों, जो आखिरी जो कुछ रह गई हैं तो आज की वीडियो में हम वो कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो को शुरू। तो देखिए, पहले जो अपनी हर्ब्स है, देखिए यह है जिरेनियम। देखिए, जिरेनियम एक टाइप का जो रोज़ का प्रजाति होता है, यानी हम अगर इसे चार, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि जो ऑल ओवर वर्ल्ड में दोस्तों चार सौ से ज़्यादा जो स्पेसीज पाई जाती हैं रोज़ की, तो उनमें से एक जो जिरेनियम भी एक तरह का टाइप ही होता है। इसके अंदर से दोस्तों काफ़ी अच्छी जो उसकी खुशबू जो आती है, और यह जो अगर हम गुलाब का परफ्यूम बनाते हैं तो दोस्तों एज ए टॉप नोट भी यूज़ किया जाता है। इसका जो ऑयल है काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है। तो इसकी जो सुगंध है देखिए यह भी मच्छरों को पसंद नहीं आती। आप इसका फूल वगैरह देख सकते हैं, इस तरह का जो इसका जो फूल है यह होता है। तो देखिए मल्टी कलर में होता है, देखिए ज़्यादातर लाल ही पाया जाता है इस तरह का। देखिए या आप गमले में भी उगा सकते हैं, या फिर मैं आपको बताऊं कि आप अगर किसी नर्सरी के पास में आएंगे तो वहाँ पे भी दोस्तों आपको ईज़िली मिल जाएगा। देखिए एक टाइप का जो रोज़ है उसकी प्रजाति है मानी जाती है। अगला जो है देखिए वह है रोज़मेरी। देखिए रोज़मेरी का जो पौधा होता है उसकी जो पत्ती होती है थोड़ी सी नुकीली होती है। देखिए इस तरह की जो मैं आपको दिखाऊं, देखिए ये वाली इस तरह की जो नुकीली पत्तियाँ होती हैं। और देखिए कि जो केमिकल आता है रोज़ ऑक्साइड करके जो केमिकल आता है वो भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा परफ्यूम में यूज़ किया जाता है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। तो वो भी आप दोस्तों स्क्रीन पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो रोज़मेरी का पौधा है देखिए यह भी एक मस्कीटो रेपेलेंट बनाने के काम आता है। देखिए आपको मैं जो इमेज वगैरह है उसमें शो करा देता हूँ। देखिए इस तरह का जो देखिए ये जो रोज़मेरी का जो है ये पौधा होता है। अगला है देखिए नीम। देखिए नीम के बारे में मेरे को अब ज़्यादा आपको डिटेल के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं। नीम सब जानते हैं कि नीम के जो पत्ते हैं दोस्तों धुआं करने काफ़ी ज़्यादा अनादिकाल से जो मच्छरों को भगाने के इस्तेमाल करते हुए हम आ रहे हैं। तो नीम भी आपने बहुत जगह देखा है, तो कोई इसमें मैं आपको जो है अगली हब से मेरी ये है तो आपको इसके बारे में जानते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगली हब्स की तरफ। देखिए अगला जो है यह है नेस्टर्टिस्म करके एक पौधा आता है, आपने देखा होगा फूल होते हैं उसके, ठीक है, और उसमें बंदर की तरह जो मुंह होते हैं उसके, देखिए आप देख सकते हैं इस तरह के, देखिए ये वाला, देखिए ये वाला जो होता है पौधा जो होता है ये भी मच्छरों को भगाने के काम आता है। आप देख सकते हैं गार्डन में लोगों से बहुत लोग लगाते हैं, रंग बिरंगे होते हैं। इसकी पत्तियाँ देखिए पत्ते और फूल देखिए दोनों ही आप अपने प्रीमिक्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। शर्त यह है कि छाया में सुखा के तब आपको ग्राइंड करना, तब इसका जो रिजल्ट है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट मिलेगा। आप देख सकते हैं इस तरह के जो फूल हैं, यानी जो आप अपने गार्डन वगैरह में बना उगाते हैं, तो यह भी अच्छा खासा दोस्तों एक मस्कीटो रेपेलेंट बनाने में काम आता है। आप देख सकते हैं तरह तरह के जो मैं आपको इमेजेस दिखा रहा हूँ ये सब। अगली दोस्तों जो हर्ब्स है देखिए यह है फैनल, जिसे कि हम सौंफ के नाम से भी जानते हैं। देखिए सौंफ का जो पौधा होता है वह भी मस्कीटो रेपेलेंट का काम करता है। आप देख सकते हैं ये सारे के सारे जो इसकी जो मैं आपको बताऊं, देखिए ये जो पौधा है, देखिए ये वाला, ये वाला पौधा अगर आपको मिले, ठीक है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा जो मस्कीटो रेपेलेंट दोस्तों आप इसे अच्छा एक बना सकते हैं। तो सौंफ अगर आपको मिले तो इसका पौधा देखिए इस तरह का देखिए जो होता है। अगला देखिए हर्ब्स है, यह है थाइम। देखिए थाइम जो होता है एक प्रकार का आ, मैं बताऊं हर्ब्स ही होता है। देखिए इस तरह की जो होती है ये आपको दिख रहा होगा, देखिए ये वाला। तो आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, यह भी अगर आपको देखिए अगर पुदीना नहीं मिलता तो दोस्तों ये भी जो जंगली जो होता है, जंगली पुदीना करके भी आता है, वो आप ले सकते हैं। देखिए इस तरह का, देखिए जंगली ये ये आपको देखा जंगल में एक तरह से देखिए जंगली पुदीना करके आता है, तो वह भी ले सकते हैं दोस्तों। ये बहुत जो हमारे जो आयुर्वेदाचार्य होते हैं तो दोस्तों उनको काफ़ी ज़्यादा इस बात में नॉलेज रहती है कौन सा पौधा किस काम आता है। तो अभी हाल ही में एक जो मेरे सब्सक्राइबर है मित्र मान लीजिए, तो उनके दोस्तों अक्सर गाय को लूज मोशन हो जाते हैं। आप कभी अपने अगर आप गौ सेवक हैं तो आपको अक्सर इस समस्या का समाधान सॉरी फेस करना पड़ता होगा कि आप गाय को अक्सर लूज मोशन हो जाते हैं। तो उसकी दोस्तों मैं आपको एक जड़ी बूटी बताता हूँ, तो वो आप ट्राई करना। तो देखिए भूमि आंवला करके आता है, मैं इमेज वगैरह सामने लगा दूंगा। तो ये दोस्तों मेरे को बताइए कि आयुर्वेदाचार्य ने अगर आप इसको अपने गाय को अगर आप भूमि आंवला को देंगे, ठीक है, तो क्या होगा, इससे जो आपके गाय के जो दस्त है, ठीक है, उसमें काफ़ी ज़्यादा दोस्तों फ़ायदा होता है। तो इस तरह की दोस्तों ये जो हर्ब्स होती हैं तो ये बहुत कम लोगों को पता है। भाई मेरे को जो पता है मैं आपके सामने जो वो सर रहा हूँ, यानी कौन कौन से जो मस्कीटो रेपेलेंट बनाने के काम आता है। चलिए बढ़ते हैं अगली वीडियो की तरफ। अगला है देखिए सेक करके जो पौधा आता है, देखिए इस तरह का पौधा होता है, मैं आपको दिखाऊं। देखिए ये है जो है ये सेक का जो पौधा होता है, आपको इस तरह की पत्तियां मिलेंगी, ठीक है। यह भी काफ़ी ज़्यादा जो मच्छरों को भगाने के काम आता है। देखिए ये वाला आपको इस तरह के पत्ते, देखिए इसकी खेती भी की जाती है, तो बहुत सी जगह दोस्तों इसकी खेती भी की जाती है क्योंकि ये मस्कीटो रेपेलेंट में काम आते हैं, नेचुरली काम आते हैं। आप देख सकते हैं, देखिए ये है इसकी सेक की खेती के, देखिए मैं आपको इमेजेस दिखा रहा हूँ। देखिए ये ये सब सेक की खेती की ही इमेजेस मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए।
तो ऐसा नहीं है दोस्तों, मैं अपनी तरफ से आपको बता रहा हूँ दोस्तों, आप एक एक हर्ब्स के बारे में रिसर्च कर सकते हैं, ज़्यादा ज़्यादा जानकारी दोस्तों आप गूगल कर सकते हैं, तो आपको इसके बारे में दोस्तों और ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी कि भाई ये जो पौधा है इसके अलावा यानी मस्कीटो रेपेलेंट के अलावा ये मेडिसिन में भी काम आते हैं। जैसा कि सौंफ हुआ, ठीक है, डाइजेशन प्रॉब्लम जिनको होती है तो उनको काफ़ी ज़्यादा दोस्तों काम आता है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अगला जो है देखिए पेनी रॉयल करके है। देखिए यह भी जो है पौधा एक तरह का जंगली पौधा है, ठीक है, यह भी मच्छरों को भगाने के काम आता है। आप देख सकते हैं इसके जो देखिए फूल जो होते हैं, इस तरह के जो फूल होते हैं, एक तरह से जंगली पुदीना की पुदीने की भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्रजाति होती हैं, तो आप उनमें से भी एक देख सकते हैं, ये ये इस तरह की जो होती है, यही मस्कीटो रेपेलेंट बनाने के काम आता है। ये देखिए इसका फूल है और ये इसके पत्ते हैं, आपको पत्ते भी दिख रहे होंगे। देखिए ये भी जंगली पौधा है, ये इस तरह की। अगला जो दोस्तों उसे सब लोग खाने में भी इस्तेमाल करते हैं, देखिए सिनेमिक सिनेमन, यानी जैसे कि हम दालचीनी के नाम से भी जानते हैं। देखिए दालचीनी का जो मैंने आपको दोस्तों पहले भी बताया था कि अगरबत्ती dhoopbatti में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया था, हर्ब्स के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं, मेडिसिन में भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे बनी हुई जो अगरबत्ती dhoopbatti में अगर आप डालेंगे तो मच्छर काफ़ी हद तक दोस्तों भाग जाते हैं। तो देखिए मरने वाले मच्छर को मारने वाले कोई भी नहीं है, ये किलर इंस्टिंक्ट इसमें किसी में भी नहीं है। ये मैंने आपको केमिकल पिछली वीडियो में बताया था, उससे ही मच्छर मरा करते हैं, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा जो देखिए मैं इसका आपको दिखा दूँ दालचीनी का, देखिए पौधा इस तरह का होता है, देखिए आपको दिख रहा होगा इसकी जो पेड़ की जो छाल होती है वह दालचीनी ही क्या नाम है काम आती है, यानी जो इसकी छाल होती है वह दालचीनी बनती है। यानी इस पेड़ की छाल से देखिए इस तरह की जो दालचीनी है, यानी जो एक तरह से छाल है वह बनती है। तो देखिए मैंने आपको ये जो हर्ब्स बताई हैं इन्हें जो आप क्या करेंगे छाया में सुखाएंगे, ठीक है, और अपने प्रीमिक्स में इस्तेमाल करेंगे। कुछ के दोस्तों इसेंशियल ऑयल भी आपको मार्केट में मिल जाएंगे, जैसे कि नीम का मिल जाएगा, ठीक है, दालचीनी का मिल जाएगा। तो बहुत के जो आप क्या करते हैं डायरेक्ट उसमें भी डाल सकते हैं, तो उसका भी रिजल्ट दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। यानी जब ऑयल के साथ में जो आपकी dhoopbatti जलेगी और जो इसका धुआं जो होगा, यानी जो प्रीमिक्स में आपने डाला इसका पाउडर, तो आपका अच्छा खासा दोस्तों एक जो मस्कीटो रेपेलेंट है वो तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये तो तीन वीडियो मैंने कवर करी कि भाई ये जो आप हैं, मैंने आपको हर्ब्स के बारे में जानकारी दी, टोटल बीस इक्कीस हर्ब्स होंगी, काउंटिंग मैंने नहीं करी है। तो अगली वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आपको प्रीमिक्स किस तरह से बनाना, किस किस तरह से डालना है, ठीक है, वो मैं आपको दोस्तों अगली वीडियो में जानकारी दूंगा। तो वीडियो को दोस्तों यहीं पे हम ख़त्म करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आपने अगर पहले से ही कर रखा है तो, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मैं मिलूंगा दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।